हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel drona academy पर। आज है 4 नवंबर 2019 और 4 नवंबर 2019 से जितने भी current affairs के क्वेश्चन बनते हैं जो परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, वो सभी आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने उत्तर पूर्व पुस्तक मेले का उद्घाटन कहाँ किया है? A Arunachal Pradesh, B Meghalaya, C Assam और डी त्रिपुरा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है सी असम। सी असम में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा उत्तर पूर्व पुस्तक मेले का उद्घाटन किया गया है। अब बात आती है असम की, तो हम इससे कुछ ज़रूरी फैक्ट्स भी जानेंगे, जैसे कि असम की राजधानी, असम की राजधानी है गुवाहाटी, जो आपको याद करनी है। मुख्यमंत्री हैं वर्तमान में सर्बानंद सोनोवाल और असम के राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। यह जो पुस्तक मेला आयोजित किया जा रहा है ये इक्कीसवां पुस्तक मेला है और इसमें सभी देशों के लोग हिस्सा लेते हैं। इस मेले का आयोजन all Assam publishers and book sellers association यानी कि डबल ए पी वी ए द्वारा किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने I M I two point O portal कहाँ लॉन्च किया है? बेंगलोर, नई दिल्ली, जयपुर, भोपाल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। नई दिल्ली में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा I am I two point O, इसका पूरा नाम है intensified mission Indradhanush portal launch किया गया है। यह पोर्टल दिसंबर 2019 से यानी कि इस साल के अंत से मार्च 2020 तक खुला रहेगा। यह पोर्टल पोलियो कार्यक्रम, जो पल्स पोलियो कार्यक्रम की सिल्वर जुबली के उपलक्ष्य में लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, 8 नवंबर से कोलकाता में होने वाले अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का फोकस देश कौन सा होगा? तो इसका ऑप्शन है डी जर्मनी, इसका सही आंसर है। जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है के आई आई एफ एफ आठ नवंबर शुरू होगा। यह पच्चीसवां समारोह होगा। इस हर वर्ष अलग-अलग देशों की फिल्मों पर फोकस किया जाता है। इस वर्ष इसका जो फोकस देश है वो जर्मनी है। अब पश्चिम बंगाल की बात आती है कोलकाता की, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है वो कोलकाता है। मुख्यमंत्री वर्तमान में ममता बनर्जी हैं और कोल-, पश्चिम बंगाल के जो राज्यपाल हैं वो है जगदीश धनखड़।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, अभी हाल ही में किस राज्य ने श्री गुरु नानक देव जी पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ए, पंजाब। पंजाब के केंद्रीय, पंजाब के कैबिनेट मंत्रिमंडल ने गुरु नानक देव जी के 550वें प्रकाश वर्ष के उपलक्ष्य में यह घोषणा की है। इस पुरस्कार का उद्देश्य शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना है और इस पुरस्कार में 11 लाख रुपए की नगद राशि और एक प्रशस्ति प्रदान किया जाएगा। कैप्टन अमरिंदर सिंह पंजाब के मुख्यमंत्री हैं और पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़ और अभी वर्तमान में पंजाब के राज्यपाल हैं बीपी सिंह बदनौर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, दिसंबर में होने वाली कॉप ट्वेंटी फाइव बैठक की मेज़बानी कौन सा देश करने वाला है? कॉप ट्वेंटी फाइव जो बैठक है उसकी मेज़बानी करने वाला है स्पेन, यानी कि इसका ऑप्शन बी सही है। संयुक्त राष्ट्र जलवायु संधि में जो शामिल देश हैं उनकी कॉप ट्वेंटी फाइव शिखर बैठक दो दिसंबर से तेरह दिसंबर तक स्पेन की राजधानी मैड्रिड में होगी। अभी बताया आपको स्पेन की राजधानी है मैड्रिड और स्पेन में भाषा बोली जाती है स्पेनिश और स्पेन की जो मुद्रा है वो है यूरो। वर्तमान में स्पेन के प्रधानमंत्री हैं मारियानो राहोई। मारियानो राहोई जो है वो स्पेन के प्रधानमंत्री हैं। अब अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक के एमडी और सीईओ ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो ये एमडी और सीईओ यानी managing director and chief executive officer दोनों पद पर एक ही थे। अब इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Dhanlaxmi bank. Dhanlaxmi bank निजी क्षेत्र की एक ऋणदाता बैंक है जिसके एमडी और सीईओ थी वो टी लता टी लता थी, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अब धनलक्ष्मी बैंक की बात आती है तो धनलक्ष्मी बैंक के जो अध्यक्ष हैं वो वर्तमान में संजीव कृष्णन हैं और इसकी स्थापना 1927 में की गई थी और इसका जो मुख्यालय है धनलक्ष्मी बैंक का वो त्रिशूर केरल में है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जीईएम ने किसके साथ समझौता किया है? A Canara bank, B Indian bank या सी उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, यानी कि केनरा बैंक और इंडियन बैंक दोनों के साथ ही जीएम ने समझौता किया है। अब ये जीएम क्या है? जीएम है government e market plus GEM. ये इसके इंडियन बैंक और केनरा बैंक के साथ इन्होंने एक समझौता किया है। इस समझौते के अनुसार कैशलेस, पेपरलेस और ट्रांसपेरेंट पेमेंट सिस्टम को बढ़ावा देने में सुविधा होगी। अब इंडियन बैंक के जो एमडी और सीईओ हैं वो हैं वर्तमान में पद्मजा चंद्रू और केनरा बैंक के एमडी और सीईओ जो है वो हैं आर ए शंकर नारायण। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इंडियन बैंक की स्थापना कब हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पे है, और इसी प्रकार केनरा बैंक की स्थापना कब हुई थी और इसका वर्तमान में मुख्यालय कहाँ पर है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप हमें बताइए कमेंट्स करके। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन आठ, हाल ही में किस शिक्षण संस्थान ने इसरो के साथ मिलकर अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल स्थापित करने की योजना बनाई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी आईआईटी दिल्ली, यानी कि Indian Institute of Technology Delhi, जो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान है, अंतरिक्ष अंतरिक्ष भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के साथ एक अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी सेल एसटीसी की स्थापना करेगा, जिसमें आईआईटी दिल्ली अंतरिक्ष आईआईटी दिल्ली अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी अनुसंधान क्षेत्रों जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, नैनो टेक्नोलॉजी और टेक्सटाइल, स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग आदि में काम करेगा। आईआईटी दिल्ली के अभी वर्तमान जो निदेशक हैं वो हैं बी रामगोपाल राव, और इसी तरह इसरो के निदेशक हैं के सिवन। इसरो का जो मुख्यालय है वो बेंगलुरु में है और इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। क्वेश्चन नंबर नौ है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किन राज्यों के मानचित्र जारी किए हैं? तो केंद्र सरकार ने लद्दाख और जम्मू कश्मीर दोनों राज्यों के जो पुनर्गठन के बाद मानचित्र जारी किए हैं। लद्दाख में दो जिले कारगिल और लेह शामिल होंगे, जबकि कश-, जम्मू कश्मीर में रेस्ट ऑफ बाईस जिले शामिल होंगे। भारत में जो दो नए केंद्र शासित प्रदेश हैं जो 31 अक्टूबर से विधिवत अस्तित्व में आ गए हैं कि जम्मू कश्मीर में धारा 370 ख़त्म करके उसका राज्य का दर्जा ख़त्म करके सरकार द्वारा इन्हें दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया है। अब इसके बाद 2 नवंबर 2019 को दोनों ही केंद्र शासित प्रदेशों के मानचित्र सरकार द्वारा जारी किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश से रक्षा सहयोग को और मजबूत करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हस्ताक्षर किए हैं उज्बेकिस्तान के साथ, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी सही है। वर्तमान जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, वो अभी एससीओ शंघाई सहयोग संगठन एससीओ समिट के लिए तीन दिन के उज्बेकिस्तान दौरे पर है। इसी दौरे के अनुसार उन्होंने उज्बेकिस्तान रक्षा सहयोग को मजबूत करने के लिए सैन्य चिकित्सा और सैन्य शिक्षा के क्षेत्र में तीन समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। वर्तमान में उज्बेकिस्तान के जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं अब्दुल्ला अरीपोव। आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है और यहाँ की मुद्रा क्या है, ये आपको कमेंट्स बॉक्स में जल्दी से बताना है।
अब हमने आपसे पिछले वीडियो में एक क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में बने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के प्रथम राज्यपाल किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी राधा कृष्ण माथुर। राधा कृष्ण माथुर इसका सही आंसर है, जो लद्दाख के प्रथम राज्यपाल बन गए हैं। और गिरीश चंद्र जो मुर्मू हैं वो जे एंड के के जम्मू एंड कश्मीर के प्रथम राज्यपाल बनाए गए हैं। पूर्व में सत्यपाल मलिक थे, जो कि अभी वहाँ से हटा दिए गए हैं। अब इस आज का जो प्रश्न है वो आपको कमेंट्स बॉक्स में इसका आंसर देना है कि भारत का पचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में होगा, इसमें किसे विशेष आइकन पुरस्कार देने की घोषणा की गई है? A Chiranjeevi, B Amitabh Bachchan, C Rajinikanth या डी अक्षय कुमार। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ठीक है, चलिए धन्यवाद।